Hello students, welcome to NumberX. इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे how to find equation of a plane passing through three points in three D space. इसके लिए हम सबसे पहले एक प्लेन ड्रॉ कर लेंगे। ये है प्लेन और इसी पर थ्री पॉइंट्स हमें लेने हैं। एक पॉइंट है यहाँ पर, दूसरा पॉइंट है यहाँ पर, तीसरा पॉइंट है यहाँ पर। तो आप सभी जानते हैं कि एक पॉइंट से होके इनफाइनाइट प्लेन पास कर सकता है, दो पॉइंट से होके भी इनफाइनाइट प्लेन पास करेगा, लेकिन जैसे ही थ्री पॉइंट्स आप लेते हैं यूनिक प्लेन इससे पास करेगा। तो फर्स्ट पॉइंट को मैं लेता हूँ P और दूसरे को Q और तीसरे को R। तीनों का कोऑर्डिनेट डिफाइन कर लेते हैं। P का कोऑर्डिनेट है टू वन वन, Q का कोऑर्डिनेट है one four one and R का कोऑर्डिनेट है minus two zero and four. यदि हमें इस प्लेन का नॉर्मल वेक्टर पता चल जाए तो हम आसानी से इस प्लेन का इक्वेशन फाइंड आउट कर सकते हैं, क्योंकि स्टैंडर्ड इक्वेशन ऑफ प्लेन क्या होता है, A X plus B Y plus C Z plus D is equal to zero. तो बेसिकली हमें ए, बी और सी ही फाइंड आउट करना है, क्योंकि डी को इजीली आप कैलकुलेट कर सकते हैं। यदि ए बी सी पता है तो किसी भी एक पॉइंट के कोऑर्डिनेट पुट करेंगे तो डी की वैल्यू आ जाएगी। तो सबसे पहला काम है नॉर्मल वेक्टर फाइंड आउट करना। तो इसके लिए एक आसान तरीका है। यहाँ पर आप पी क्यू वेक्टर आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं और पी आर भी कैलकुलेट कर सकते हैं। इसके बाद हम P Q vector find out कर लेंगे। Vector P Q equals O Q minus O P, जिसको कंपोनेंट फॉर्म में आप लिख सकते हैं one minus two comma four minus one comma one minus one. यहाँ पे x, y और z का कंपोनेंट का हमने डिफरेंस लिया है, जिसको आप लिख सकते हैं one minus two minus one three and zero. तो ये हो गया पी क्यू वेक्टर। इसके बाद हम पी आर कैलकुलेट करेंगे। पी आर हो जाएगा position vector of R minus position vector of P। फिर इसको कंपोनेंट फॉर्म में लिख लेंगे, ओ आर यानी minus two minus two comma zero minus one and four minus one. ठीक है, इसके बाद आप इसको लिख सकते हैं minus four minus one and three. तो हमने पी आर और पी क्यू फाइंड आउट कर लिया। यदि हम पी क्यू का क्रॉस प्रोडक्ट लेते हैं पी आर के साथ तो हमें यहाँ पर नॉर्मल वेक्टर मिल जाएगा। ठीक है, तो अब मैं यहाँ पर पी क्यू और पी आर का क्रॉस प्रोडक्ट लेने वाला हूँ, जिससे हमें मिलेगा नॉर्मल वेक्टर। तो नॉर्मल को हम लिख सकते हैं P Q cross P R. अब यहाँ पर हमें डिटर्मिनेंट यूज करना होगा। यहाँ पर आई जे के, इसके बाद पी क्यू के कंपोनेंट्स लिख लेते हैं और हमने देखा था ये आया था minus one three and zero. फिर पी आर के एक्स वाई और जेड कंपोनेंट को लिख लेंगे, ये आएगा minus four minus one and three. इसके बाद हमें इस डिटर्मिनेंट को सॉल्व करना है। तो फिर आप इसको लिख सकते हैं, जब आप आई लेंगे तो इसके साथ आपको ये रो छोड़ना होगा, ये कॉलम छोड़ना होगा। तो थ्री थ्री जो नाइन और माइनस जीरो यानी नाइन हो गया। इसके बाद माइनस साइन देंगे, माइनस ऑफ जे, फिर छूट जाएगा, फिर माइनस थ्री और ये जीरो, फिर प्लस के, माइनस वन और माइनस वन मल्टीप्लाई करेंगे वन और प्लस ट्वेल्व यानी थर्टीन। इसको रीअरेंज करके लिख लेते हैं, nine i plus three j plus thirteen k. Component form में इसको आप लिख सकते हैं equal to nine three comma thirteen. इससे हम ए बी और सी फाइंड आउट कर लेंगे। यहाँ पर ए है नाइन, बी है थ्री और सी है थर्टीन। इससे प्लेन का इक्वेशन हो जाएगा, Equation of plane nine x plus three y plus thirteen z plus d is equal to zero. ये है इक्वेशन वन। अब हमारे पास थ्री पॉइंट्स हैं, तो तीनों में से किसी एक पॉइंट को इसमें पुट करेंगे तो d की वैल्यू आ जाएगी। जैसे पॉइंट P का कोऑर्डिनेट था टू वन वन, इसको यदि सब्स्टिट्यूट कर देंगे इसमें तो d की वैल्यू आ जाएगी। तो इसको करते हैं, nine times two plus three times one plus thirteen times one plus d is equal to zero. This implies eighteen plus three plus thirteen plus d is equal to zero. इसको आप ऐड कर लेंगे यहाँ से यहाँ तक, ये हो जाएगा thirty four plus d is equal to zero. This implies d equals minus thirty four. तो equation of plane almost हमने फाइंड आउट भी कर लिया है। यहाँ पर जस्ट d की वैल्यू माइनस थर्टी फोर हमें पुट करनी है। तो इक्वेशन ऑफ प्लेन होगा क्या, nine x plus three y plus thirteen z minus thirty four is equal to zero. तो ये हमने प्लेन फाइंड आउट कर लिया जो तीनों पॉइंट से होके पास करता है। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। यदि अच्छा लगा तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.